हिंदुस्तान के हर शहर में एक अलग तरह का ज्वालामुखी फूटा है। इसके पीछे बेटियों की ताकत और बेटियों का गुस्सा है। जब भी भारत की बेटियों ने तलवार या मशाल उठाई, इतिहास लिख दिया। भारत की एक बेटी shivangi swaroop ने तो navy की पहली महिला पायलट बनकर नया इतिहास बनाया है। जो लोग बेटियों की ताकत कम आंकते हैं उनको भारत का इतिहास जरूर पढ़ना चाहिए।
जब हजारों बेटियां पूरे देश में अपनी सुरक्षा के लिए सड़कों पर लड़ाई लड़ रही थी, ठीक उसी वक्त देश की एक और बेटी देश की सुरक्षा के लिए शौर्य का नया इतिहास लिख रही थी। सैकड़ों हजारों महिलाएं शक्ति बनकर इस देश को मजबूत कर सकती हैं, लेकिन भारत की इतनी बड़ी शक्ति आज मजबूर होकर सड़कों पर उतरी है।
तमन्ना अब हमारे दिल में है।
indian navy की सब lieutenant shivangi swaroop भारत की पहली navy महिला पायलट हैं, जो फिक्स्ड विंग डोनियर सर्विलांस विमान उड़ाकर भारत की समुद्री सीमाओं की पहरेदारी कर रही हैं। shivangi swaroop का शौर्य और पराक्रम भारतीय नारी की विजय पताका है, जिसका संदेश बहुत साफ है कि भारत की बेटियों को कमजोर समझने की भूल कोई ना करे। देश के अंदर और देश के बाहर महिलाएं दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए हर वक्त तैयार हैं।
Well, it's a very proud feeling for me, for my parents, and it's a different feeling, something on, I've been craving for this since a very long time, and finally it's here. So it's a very, I cannot express it. It's a very great feeling. I'm looking forward to complete my third stage of training, that is Dornier Operational Conversion Course. So I'll be doing all the MR missions and I'll be fully operational on this aircraft. This is something different, which women in cockpit for the first time. But I think it will create a lot of more opportunities for other women who want to join defense. Maybe they'll start going for choppers and fighters.
भारतीय महिलाओं के शौर्य पर दुनिया के बड़े बड़े फिल्मकार फिल्म बना रहे हैं, लेकिन आज भारत में ही बेटियों को अपने सम्मान को बचाने के लिए जंग लड़नी पड़ रही है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने कहा था,
जिस दिन भारत में रात के वक्त भी महिलाएं आजादी के साथ घूम सकें, उस दिन हम कह सकेंगे कि भारत ने आजादी हासिल कर ली है।
संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था,
किसी भी समाज का मूल्यांकन इस बात से किया जाता है कि उसमें महिलाओं की क्या स्थिति है।
भारत के शास्त्र और स्मृतियां कहती हैं, उपाध्यायानंद शाचार्य आचार्याणाम शतम पिता सहस्त्रम तो पितृमंता गौरवे तिरिक्षत। इसका मतलब है 10 उपाध्यायों से एक आचार्य का, 100 आचार्यों से 1000 पिताओं से मां का गौरव अधिक है। भारत की संस्कृति का सबसे ज्यादा जोर ही संस्कारों पर है, लेकिन अब इन संस्कारों को लोग तिलांजलि दे चुके हैं।
शास्त्र कहते हैं, मातृवत परादेशु परद्यव्याणी लोष्ठवत आत्मवत सर्वभूतानि यह पश्यति सः पंडितः। इसका मतलब है वही विद्वान है जो दूसरे के स्त्री को मां के समान, दूसरे के धन को मिट्टी के ढेले के समान और सभी प्राणियों को अपने समान मानता है। हैदराबाद के वीभत्स कांड के बाद पूरा भारतीय समाज आत्मचिंतन की मुद्रा में है कि आखिर सख्त कानूनों के बाद भी महिलाओं के प्रति अपराध और घृणित अपराध क्यों नहीं रुक रहे हैं।
शासन प्रशासन पर ही सब छोड़ के नहीं चलेगा, क्योंकि जो ये अपराध करने वाले हैं उनकी भी माता बहनें हैं, इसीलिए तो उनका अस्तित्व है। उनको ये किसी ने सिखाया नहीं। अपने घर से प्रारंभ करना है। पुरुषों की मातृशक्ति की ओर, महिलाओं के ओर देखने की दृष्टि शुद्ध होनी चाहिए, स्वस्थ होनी चाहिए। यही इन सब बातों को बंद करेगा।
भारत का इतिहास गवाह है कि जब जब भारत की बेटियों को आगे बढ़ाया गया, भारत की बेटियों ने बेटों से भी बढ़कर शौर्य दिखाया है। रानी लक्ष्मीबाई, जीजाबाई, रानी दुर्गावती, रजिया सुल्तान, इन सभी ने पुरुषों को पराजित करके इतिहास में अपना स्थान बनाया है। झांसी की रानी को याद करना आज इसलिए भी जरूरी है कि 21वीं सदी में देश की महिलाओं को अब झांसी की रानी वाले तेवरों की जरूरत है। लक्ष्मीबाई ने अपनी सेना में महिलाओं को भर्ती किया और उनको युद्ध का प्रशिक्षण दिया। जब उनसे यह पूछा गया कि क्या अब महिलाएं युद्ध लड़ेंगी, तो उन्होंने जवाब दिया कि ये पुरुषों से भी बेहतर तरीके से युद्ध लड़ेंगी। 5 अप्रैल 1857 को अंग्रेजों ने झांसी के किले पर कब्जा जमा लिया था, लेकिन इस लड़ाई में अंग्रेजों की तरफ से लड़ने वाले 36 अफसर मारे गए थे। यह अंग्रेजों के लिए बहुत बड़ा झटका था। 1857 में झांसी की रानी का मुकाबला करने वाले मेजर जनरल ह्यूग रोज ने अपनी रिपोर्ट में लिखा था,
झांसी की रानी जैसा शौर्य दुर्लभ है। उनके जैसी बहादुर महिला इससे पहले मैंने किसी और देश में नहीं देखी थी। अंग्रेजों के खिलाफ जितने लोगों ने भी विद्रोह किया, सबसे बड़ी चुनौती लक्ष्मीबाई ने खड़ी की थी। वो सभी विद्रोहियों में सबसे योग्य और बहादुर थी।
भारत की महान माताओं में छत्रपति शिवाजी की मां जीजाबाई का नाम बहुत सम्मान के साथ लिया जाता है। छत्रपति शिवाजी की प्रेरणा से ही देश के कोने कोने में स्वराज्य की गूंज उठी। छत्रपति शिवाजी के मन में स्वराज्य का बीज बोने वाली मां जीजाबाई थी, जिन्होंने इतिहास को बदल दिया।
जीजाबाई की तरह ही वीर महिलाओं में रानी दुर्गावती का नाम आता है, जिन्होंने 3 बार मुगल बादशाह अकबर के सेनापति आसफ खान को हराया था। दुश्मन से लड़ते हुए उन्होंने युद्ध भूमि में वीर गति पाई। रजिया सुल्तान का नाम भी भारत की वीर महिलाओं में लिया जाता है। दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी रजिया सुल्तान 13वीं शताब्दी में 4 साल तक दिल्ली पर हुकूमत कर सकी। दिल्ली के अमीर ये नहीं चाहते थे कि एक महिला उन पर हुकूमत करे। पारसी इतिहासकार मिन्हाज सिराज ने लिखा है,
रजिया सुल्तान बहुत बुद्धिमान, न्यायप्रिय, विद्वानों का सम्मान करने वाली और प्रतिभाशाली थी। शासन के लायक सारी योग्यताएं रजिया सुल्तान में थी, सिर्फ एक योग्यता को छोड़कर कि वो पुरुष नहीं स्त्री थी।
किसी देश की सरकार, कोई सिस्टम महिला सुरक्षा की गारंटी नहीं दे सकता है। इस समस्या के समाधान के लिए लोगों को खुद में बदलाव लाना होगा। देश की शिक्षा, संस्कारों और मूल्यों को ऊंचाई पर ले जाना होगा। बेटों को बताना होगा कि बेटियों की इज्जत करना जरूरी है। उदाहरण के तौर पर उन्हें यह भी सिखाना होगा कि हिंदुस्तान की बेटियों ने हर मोर्चे पर कामयाबी के झंडे लहराए। बेटियां जब तलवार उठाती हैं तो लक्ष्मीबाई की तरह शौर्य दिखाती हैं और जब navy में प्रवेश करती हैं तो सरहदों की निगरानी करती हैं।
तमन्ना अब हमारे दिल में है।